नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बाल रामकता का अगला भाग अध्याय आठ सीता की खोज अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो चलिए शुरू करते हैं जै श्रीरा राम के मन में कई प्रकार के प्रश्ण थे आशंकाएं थी मारीज की माया उन्होंने देख ली थी वहचल से उन्हें कुटिया से दूर ले आया था अब क्या होगा यही सोचते हुए वे कुटिया की और भागे चले जा रहे थे वापसी में एक पल भी विलंब नहीं करना चात आते थे लक्षमन को वे कुटि पर छोड़ आये थे सीता की रखवाली के लिए अच्छा हो कि लक्षमन वही हो मारीज की मायावी आवाज उन्हों तक ना पहुंची हो राम ने सोचा सीता अकेली रही तो राक्षस उन्हें मार डालेंगे खा जाएंगे तभी उन्होंने प उठा ले गए होंगे अकेली सीता दुस्ट राक्षसों के सामने क्या कर पाई होंगी पुटी छोड़ कर आने पर वे लक्षमन से क्रुध थे उन्होंने क्रोध पर नियंटर्ण रखा लक्षमन का बायां हात जोर से पकड़ लिया डर ने दोनों भाईयों को घेर लिया था देवी सीता ने मुझे विवश कर दिया ब्राते उनके कटू वचन मैं सहन नहीं कर सका अटाक्ष और उलाना नहीं सुन सका मैं जानता था कि आप सरकुषल होंगे आपकी सुरक्षा को लेकर मन में कोई संदेह नहीं था तब भी मुझे कुटिया चोड़ कर आना पड़ा ल मायावी राक्षसों का कोई ठिकाना नहीं राम ने चलने की गती और बढ़ा दी कुटिया अभी कुछ दूर थी पर दिखाई पड़ने लगी थी राम ने वहीं से पुकारा सीते तुम कहा हो जैसे कि उन्हें पता चल गया हो कि सीता अश्रम में नहीं है कुटिया मौन रही वहाँ से कोई उत्तर नहीं मिला राम की बेचानी बढ़ गई उनकी एक आवास पर कहीं से भी उपस्तित हो जाने वाली सीता वहा नहीं थी अनुपस्तिती बोलती कैसे राम की आवास पेडों से टकरा कर हवा में विलीन हो गई कुटिया के शून्ने में समा गई राम कुका पुकारते रहे उत्तर में उन्हें हर बार सन्नाटा ही मिला चुपी हर ओर थी हर दिन हवा में जूलने वाले पत्ते शांत थे लताय गुमसुम पड़ी हुई थी चडियों की चहक लुप्त थी कुटिया के निकट गुमने वाले पशु पक्षी चुप खड़े थे सब स्थ राम भागते हुए आश्रम पहुँचे कुटिया में जाकर देखा सीते सीते पुकारते हुए उन्होंने आसपास की हर जगह देखी पेडों जाडियों के पीछे गए उन स्थानों की और भागे जहां सीता जा सकती थी सीता का कहीं पता न था शोक से व्यकुल राम रोने ल पता को कहीं देखा है नदी ने कोई उत्तर नहीं दिया वे पंचवटी के एक एक व्यक्ष के पास गए सबसे पूछा कोई सीता का पता बता दे हाथी के पास गए शेड से पूछा पुलों के पास रुके चट्टानों पत्थरों से प्रश्न किया चोक संतप्त राम भूल ये चट्टाने नहीं बोलती, पेड़ पौदे बात नहीं करते, उनकी भाशा मौन है, उनके उत्तर भी मौन ही है, राम की मानसिक स्थिती विक्षिप्त जैसी थी, एक बार उन्हें लगा कि सीता वहीं है, कुटिया के पास, अभी भाग कर पेड़ के पीछे चिप गई है, उ राम का दुख लक्ष्मन से देखा नहीं जा रहा था, उनका व्यवाहर सहन नहीं हो रहा था, वे राम के निकट गए, विलाप करते राम ने कहा, मैं सीता के बिना नहीं रह सकता, तुम अयुद्या लोट जाओ लक्ष्मन, मैं वहाँ नहीं जाओंगा, यहीं प्राण दे चाहिए, इस तरह दुख से कातर नहीं होना चाहिए, हम मिलकर सीता की खोज करेंगे, वे जहां भी होंगी, हम उन्हें ढूंड निकालेंगे, सीता हमारी प्रतीक्षा कर रही होंगी, लक्ष्मन ने उन्हें धांडस बंदाते हुए कहा, राम शान्त हुए, पर थोड़ी ही सीता के बारे में जानते हैं, उन्हें कुछ बताना चाहते हैं, हे मिरिग, तुम ही बताओ, सीता कहा है, राम ने पूछा, इन्हों ने सिर उठाकर आसमान की ओर देखा, और दक्षिन दिशा की ओर भाग गए, राम ने संकेत समझ लिया, हमें सीता की खोज दक्षिन दिशा में ही कर दी चाहिए उन्होंने लक्ष्मन से कहा हिरन उसी और गए हैं वन में बटकते हुए उन्होंने एक तूटे हुए रत के तुकड़े देखे मरा हुआ सार्ती और मृत गोड़े भी थे वन में रत का क्या प्रयोजन उसके तूटने का क्या अर्थ राम असमंजस में यह माला संगर्ष के दोरान वेणी से तूट कर गिरी होगी पर यह रत कैसे तूटा राम सोचने लगे सीता के संगर्ष से यह नहीं तूट सकता अवश्य किसी ने राक्षसों को चुनोती दी होगी उनसे युद्ध किया होगा महां से थोड़ी ही दूर राम ने पक्षिरा जटायू को देखा पंक कटे हुए लहु लुहान अंतिम सांस गिनते हुए ए राजकुमार सीता को रावन उठा ले गया है मेरे पंक उसी ने काटे सीता का विलाप सुनकर मैंने रावन को चुनोती दी उसका रत तोड़ दिया सा जटायू ने प्राण त्याग दिये राम ने आगे बढ़ने से पहले जटायू की अंतिम क्रिया की वे सोचते रहे पच्ताते रहे यह कैसा विधान है मैं तो कष्ट में हूँ ही मेरी सहायता करने वालों को भी इतना कष्ट राम की आखे नम हुआई उन्होंने जटायू को अंतिम बार प्रणाम किया जटायू ने सीता के बारे में महत्वपोन सूचना दी थी रावन का नाम बताया दिशा बताई जिदर सीता को लेकर वह गया राम जटायू की चिता के पास मौन खड़े थे यह समय विलाप करने का नहीं है हमें तुरंत दक्षन पश्चन दिशा के ओर जाना चाहिए सीता उधर ही होंगी लक्षमन ने तत परता दिखाई आगे का मार्ग और कठिन था राम और लक्षमन को लगबग हर दिन राक्षशी आक्रमणों से जूजना पड़ा अनेक कठिनाईयां आई अब रोध मिले दोनों राजकुमार प्रतेग बादा पार करते चले गए उनके सामने लक्ष स्वष्ट था दिशा तै थी उन्हें कोई नहीं रोक सकता था वन मार्ग जितना कठिन होता गया उनकी द्रिनता बढ़ती गई वनवासी राजकुमार प्रतिदिन सुबा उठते और दक्षन दिशा की ओर चल पड़ते एक दिन यात्रा के प्रानर्ब में ही एक विशालकाय राक्षस में उन पर आक्रमण कर दिया उसका नाम कबंद था कबंद देखने में बहुत डरावना था मोटे मास्पिंट जैसा गरदन नहीं थी एक आँख थी दांत बाहर निकले हुए जीब साब की तरह लंबी और लपलपाती हुई राम हाथ फैलाए एक एक हाथ से दोनों भाईयों को पकड़कर हवा में उठा दिया उसे मन मांगा आहार मिल गया था बैठे बिठाए वह अपने शिकार को बुझाओं में लपेट कर मुह तक ले जाता इससे पहले ही राम लक्षमण ने अपनी तलबारे निकाल ली एक जटके म महराद दशरत के पुत्र है राम और लक्षमण रावन ने राम की पतनी सीता का हारण कर लिया है हम उनी की कोज में निकले हैं राक्षस कबंद ने राम के बारे में सुन रखा था साक्षात उन्हें देखकर प्रसंद हो गया उसने कहा मैं सीता के संबंद में कुछ नहीं ज आप दोनों पंपा सरोवर के निकट रिश्यमूख परवत पर जाएं। आगे जाने से पूर्व शबरी से अवश्य मिल ले। यही बोलते बोलते कबंद ने प्राण त्याग दिये। प्राकरतिक सौंदर्य अद्बुत था, मतंग रिशी का आश्रम उसी सरोवर के किनारे था, लता कुंच से गिरा हुआ, सरोवर का पानी मीठा था, शबरी की कुटिया आश्रम में ही थी, वह रिशी की शिश्या थी, उसकी आयू बहुत हो गई थी, जरजर काया, लेकिन आखे ठीक थी, हर पल राम की प्रतीक्षा में खोली हुई, रिशी ने उसे बताया था, कि एक दिन राम आश्रम में अवश्य आएंगे, और उससे मिलेंगे, राम को आश्रम में देखकर शबरी बहुत प्रसंद हुई, उनकी आव भगत की, सेवा की, खाने को मीठे फल दिये, र इसके पास विलक्षन शक्ति वाले बंदर है, शबरी ने राम को आश्रम किया, अगले दिन राम रिश्यमूख परवच चले गए, उनकी व्याकुलता अब और घट गई थी, मन की शान्ती लॉट आई थी, दोस्तों हमारा ध्याय आठ सीता की खोज यहां समाप्त होता है, इसका अगला भाग पढ़ेंगे हम नेक्स वीडियो में, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल स इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाएए ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखें और बड़ों का आधर करें, धन्यवाद, जैश्रीव नाम